फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल don't Miss GK में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि झारखंड में कुल कितने जिले हैं और उनके मुख्यालय के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पर अगर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को आप पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्रम संख्या नंबर एक है रांची जिला और रांची जिला का मुख्यालय है रांची। क्रम संख्या नंबर दो है धनबाद जिला और मुख्यालय है धनबाद। क्रम संख्या नंबर तीन है पूर्वी सिंहभूम जिला और मुख्यालय है जमशेदपुर। क्रम संख्या नंबर चार है गिरिडीह जिला और मुख्यालय है गिरिडीह। क्रम संख्या नंबर पाँच है बोकर, बोकारो जिला और मुख्यालय है बोकारो। क्रम संख्या नंबर छः है पलामू जिला और मुख्यालय है डनाल्डगंज या मेदी, मेदिनी नगर। क्रम संख्या नंबर सात है हजारीबाग जिला और मुख्यालय है हजारीबाग। क्रम संख्या नंबर आठ है पश्चिम, पश्चिमी सिंहभूम जिला और मुख्यालय है चाईबासा। क्रम संख्या नंबर नौ है देवघर जिला और मुख्यालय है देवघर। क्रम संख्या नंबर दस है गढ़वा जिला और मुख्यालय है गढ़वा। क्रम संख्या नंबर ग्यारह है दुमका जिला और मुख्यालय है दुमका। क्रम संख्या नंबर बारह है गोंडा जिला और मुख्यालय है गोड्डा। क्रम संख्या नंबर तेरह है साहिबगंज जिला और मुख्यालय है साहिबगंज। क्रम संख्या नंबर चौदह है सरायकेला खरसावां जिला और मुख्यालय है सरायकेला। क्रम संख्या नंबर पंद्रह है चतरा जिला और मुख्यालय है चतरा। क्रम संख्या नंबर सोलह है गुलमा जिला और मुख्यालय है गुलमा। क्रम संख्या नंबर सत्रह है रामगढ़ जिला और मुख्यालय है रामगढ़। क्रम संख्या नंबर अट्ठारह है पाकुड़ जिला और मुख्यालय है पाकुड़। क्रम संख्या नंबर उन्नीस है जामताड़ा जिला और मुख्यालय है जामताड़ा। क्रम संख्या नंबर बीस है लातेहार जिला और मुख्यालय है लातेहार। क्रम संख्या नंबर इक्कीस है कोडरमा जिला और मुख्यालय है कोडरमा। क्रम संख्या नंबर बाईस है सिमडेगा जिला और मुख्यालय है सिमडेगा। क्रम संख्या नंबर तेईस है खूंटी जिला और मुख्यालय है खूंटी। क्रम संख्या नंबर चौबीस है लोहरदगा जिला और मुख्यालय है लोहरदगा। तो ये थे दोस्तों झारखंड के 24 जिले। और यहाँ पर क्वेश्चन है कि झारखंड में कितने जिले हैं, तो झारखंड में, झारखंड राज्य में वर्तमान में कुल 24 जिले हैं। झारखंड में सबसे बड़ा जिला जनसंख्या के आधार पर रांची जिला है।
और जनसंख्या के आधार पर सबसे छोटा जिला लोहरदगा जिला है। तो दोस्तों ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, लाइक और कमेंट करना ना भूलें। और आपने हमारे इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं कुछ नया लेके अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।